डियर फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम dawn editorial डिस्कस करेंगे, उसका टॉपिक है politicans in dubai. ये पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स पर एडिटोरियल है। सबसे पहले हम इसकी वोकैब को डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा वर्ड है वो है कंसाइडेंस। कंसाइडेंस मीन इत्तेफाक। नेक्स्ट है ट्रिगर्ड। ट्रिगर्ड मीन मुतहर्रिक। नेक्स्ट कंजेक्टर। कंजेक्टर मीन कयास आराई करना। नेक्स्ट है law makers. Law makers mean कानून साज। ट्रिम्प। ट्रिम्प मीन फतह और बोनहोमी मीन दोस्ती। अब हम इस एडिटोरियल की समरी को डिस्कस करते हैं कि इस एडिटोरियल के अंदर कौन सा टॉपिक डिस्कस किया गया है। जैसा कि आपको मालूम है कि नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी दो मुख्तलिफ पार्टियों की, वफाक की पार्टियों के सरबराहान हैं और इन दो धड़ों की बैठक अब दुबई के अंदर हो रही है और इस बैठक का मकसद दोनों के दरमियान निगोशिएशन करना है कि आइंदा आने वाले इलेक्शन कब होंगे और किस ट्रैक पे होंगे, किस पैटर्न पे होंगे और दोनों जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनका आपस में नैरेटिव और स्टांस क्या होगा। दोनों एक दूसरे के साथ चार साल के बाद मिल रहे हैं और ये वो वक्त है जब दोनों के एक की बेटी और एक का बेटा यानी मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो भी उनके हमराह हैं, यानी दूसरी नस्ल तक ये दोस्ती बढ़ाई जा रही है। अब इसके दौरान इन्होंने इमरान खान को साइड पर लगाने के बाद ये सोच रहे हैं कि अगला इलेक्शन किस ट्रैक पर लड़कर और किस तरह कोलैबोरेशन के साथ हुकूमत बनाई जाएगी। और दूसरी तरफ कल की जो एक और डेवलपमेंट है कि आइन का जो इलेक्शन एक्ट है 2017 उसके अंदर अमेंडमेंट कर दी गई है। आर्टिकल जो बासठ वन एफ था उसके तहत जो नाअहली ताहयात थी उसे पाँच साल के अंदर बदल दिया, जब जो कायम मकाम सदर है जो सादिक संजरानी उन्होंने उस पर कल दस्तखत कर दिए, जिसकी वजह से एक नया रास्ता नवाज शरीफ को मिला कि वो पाँच साल नाअहली के बाद दोबारा अब इलेक्शन लड़ सकेंगे। इस तरह ये दो जो है मेन इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट इस एडिटोरियल के अंदर डिस्कस की गई थी। आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का अगला महवर क्या होगा और इमरान खान का मुस्तकबिल और आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ कहाँ खड़े होंगे? आप अपनी आरा से हमें आगाह करें। अगर आप डेली dawn editorial चाहते हैं तो Scholar Academy को विजिट करें। शुक्रिया।